हेलो वेल्कम तो हन्स्वाईने प्लासेश कैसे हो आप लो तो जैसा कि मैंने आपको बताया था नशी ऐती की सीरीज लेगा आ आ रहा हूं अपके डिए तो नशीक बालखी का पौरिशन है और बिल्कुल बेसिक आपको बतारहों जहां से biology की हम शुरू बात करेंगे step by step तो जीवन की अगर हम बात करें यानि की जीवन की मौले की का unit of life किसको कहा जाता है तो unit of life से या कोशिका होता है तो कोशिका की खोष सबसे पहले किसने की 1665 में रॉबर्ट हुग के दौरा की गए जीवन की खोश पहले जीवन पहले से था मगर ये जीवन हो कहां से रहा है तो इसके बारे में जो खोश होगी शुरूबी वो 1665 में रॉबर्ट हुग के द्वारा की गए तो यह आपका कोशिका की खोज किस के द्वारा की गए तो रॉबर्ट हुग के द्वारा की गए और जीवित कोशिका की खोज यानि वो कोशिका जीवित है या कोशिका जीवित है इसके बारे में 1674 में लिवन हॉग के द्वार बदाया अब कोशिका केंद्रक की खूँच प्रतियक कोशिका में एक केंद्रक होता है केंद्रक होता है और इस केंद्रक के बारे में जो तरवर्ट ब्राउन के दौरा यह कोशिका के इंडर की खोज किसके दौरा की गई थी और उसके बाद कोशिका में तरल पधार्थ होता है जिसको जीवद्रवे का जाता है तो इस जीवद्रव के बारे में जो बताया वो जेवी पुरोकंज ने बताया और एटी थर्टी नाइन में इसके बारे में उमें जानकारी थी तो जीद्रवी की खोज किसने की, कोशिका के इंद्रव की खोज किसने की, जीवित कोशिका की खोज किसने की और कोशिका की खोज किसके द्वारा की गई, यह अपने आप में एक कोशा है, ठीक, अब यहां तक आ गए, कोशिका का सिध्धान्त, तो कोशिका का सिध्धान्त कि यह बता दिया कि पौधे और जन्तू पौधे भी और जन्तू भी यह सब काय के बने होते हैं कोशिका के बने होते हैं किसके बने होते हैं कोशिका के तो सभी कोशिका है यानि जो भी कोशिका है बन रही है यानि कि यहां से कोई एक कोशिका से दूसरी कोशिका का निर्माण हो रहा है फिर यहां से एक कोशिका का और निर्माण हो रहा है तो यानि कि पूरवर्ती कोशिका क्या कर सभी कोशिका है यानि जो भी कोशिका है बन रही ह यानि अपने पहले वाली कोशिका के द्वारा ही नई कोशिकाओं का निर्माण किया जा रहा है अब यह चाहें जंतु में देख लीजे चाहें वनस्पती में देख लीजे ठीक है तो यहां से सारे धी कोश्टन बहुत इंपोर्टेंट हो जाते हैं एक बार इसका स्क्रीशॉ तो अब दिखें विर्चो के द्वारा यह बता दिया गया कि सभी कोशिकाओं के द्वारा बनी होती है यानि प्रतियक जो कोशिका है वो पिछली कोशिका से बनी है अब कोशिका के तीन गुण होते हैं कौन-कौन से गुण होते हैं कोशिका में यह तीन गुण होंगे पहल से बाहरी परत कोजी हो गई कोशटन हो गया अगर हम बात करें कि पादप कोशिक आगी तो पादप कोशिका की सबसे बाहरी परत जो होती है कोशिका भित्ती कहराती है जो मुक्र उपसे cellulose से बनी होती है कोशीका की ःबले स्टीन गौन प्लाजमा ःबले प्लाजमा 野बले से बाहरी परत है पादब कोशीका की अब बात करें तो कोशीका विर्ति करेंगे उसको और यह cellulose भी नहीं हो कि दूसरे और केंद्रक होगा कोशिकाध्रा फरें और कोशिकाध्रापने यह दुनों मेंकल क्या कहलाते here क्या कहलते हैं जीव द्रब में कहला गोशिका द्रब जीब Northius के लिए आवशक है केंध्रक आने वाले समय के लिए यानि और नई कोशिका के लिए आवशक है तो केंध्रक थो होता है यह kromosome और kromosome बना होता है DNA और protein का वना होता है सबीक्रंटरब परिश्चा में आया हैं बाइज अभी किसी एक्जाम में मुहीं द््यान रहाएं किसे पेपर में पूछा रहाँ वे तो इस अभी ने देखा है कि जीव द्रव्य में कौन-कौन है तो जीव द्रव्य में भाई केंद्रक है और कोशिका द्रव्य है तो इन कोशन को भी आप लोगे पर इसका स्क्रीशॉट ले लिए ठीक और यहां कंफ्यूज मत किजिएगा अगर आपसे पादप जिल्ली पूछ रहा है तो आप पादप अब हम बात कर लेते हैं भाई लाइसोसों की तो लाइसोसों क्या होता है लाइसोसों का जो काम होता है यह क्या करता है यह कोशिका को खाने का कारे करता है मगर कोशिका को खाने का काम करता है मगर ये कैसी कोशिकाओं को खाने का काम करता है जो कोशिकाओं मृत हो जाती है ठीक, तो मृत कोशिकाओं को खाने का काम करता है लाइसोसोम करता है तो इसको क्या कहा जाता है इसको कोशिका की आतमहत्या की ठैली कहा जाता है को चीक जदिए झाइल निлось कोशिका को खाने काईब हम इले यह कुंता है यह कोशिका को खाने का रखता है यह कर सिर् exploded को चैनल रेक़् प्रेस जटिए अब बात करते हैं माइट्रोपृंडिञ जब क्या होता है यह कोशिका का कछिका का राका कि बश्चद्रीर घ triggering क्या कह लाता है कि क्या करता है ये को क judgment को निर्मान में साहट होता है तो माइक्रोंडिया क्या करता है को चाहए वह नि क्या कर रहा है उनो को को खाने का काम करता है तो ए यह दिक्कत नहीं है यह कुशिका क्कई ऐबार पर इથी खर्दी कि इसको कहा जाता है कोशिका का पावर हाउस कि इसको कहा जाताए और यह है कि प्लैस्टिड जो कि पादब कोशिकाओं में होता है अब मैं आपको जो है पादब कोशिकाओं की अगर हम बात करें तो पादब कोशिकाओं में क्या हो जाता है भाई फ्लेस्टिड का होता है यह को कहा जाता है जो क्लोरोफिल वर्ड Cornus के इसके द्वादाब्ध बनता है तो प्लैस्टिड ूरowego चोण बनता है इध्र कहा पाया जाता है घाल को शीकाओं में होता है Chromoplast अब…. है तो यह कैसा हो जाएगा यह रंगीन हो जाया थी तो तो क्रोमोप्लास्ट क्या काम करता है या क्लोरोफिल किसके कारण है या देखे सीरा सा कुश्चन आ गया वह कौनों का हरण किसके कारण होता है क्लोरोफिल के कारण होता है तो क्रोमोप्लास्ट इसके लिए जिम्मेदार है ठीक पादप कोशिकाओं में स्टार्च का निर्माण तेल का निर्माण और प्रोटीन के निर्माण में कौन साहता करता है तो वह लिउकोप्लास्ट साहता करता है तो यह आपका पूरा पादप कोशिकाओं से लेकर चला था और खतम मैं पादप कोशिकाओं पे कर रहा हूँ, इसके बाद उतक पढ़ाओंगा और उतक भी कोशिश करूँगा कि पादप उतकों पे ले जाके मैं अपनी बात को खतम परो, क्योंकि जी विग्यान जो हम पढ़ेंगे तो वहार अलग चीज़ आएंगी सामने, ठीक है, तो बहुंका थोड़ा सा आस्मी बिश्पास बढ़ता है, और भाई, देखते रहें, बढ़ाते रहें थोड़ा सा वीडियो को हमारी, ठीक है, आज कल थोड़ा व्यू बगएरा कम देख रहे हैं, ठीक है, थैंक्यू बड़ी माच,